फ्रेंट्स गर्मियों का सीजन शुरू हो गया है और तर्बूज भी मार्केट में मिलने लगा है और तर्बूज अपने घर में लाते हैं उसे खाते हैं लेकिन आज मैं आपको कुछ टिप्स बताने वाली हूं जिसे आप तर्बूज को पैसान सकते हैं कि वो लाल है या सफे है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो हैलो फ्रेंट्स वर्कम बैक टू मैं चैनल दीदी एक ऐसे करूं में आपका स्वागत है फ्रेंट्स गर्मियों का सीजन शुरू हो गया है और तर्बूज भी मार्केट में मिलने लगा है वैसो ति हर मौसा में मिल जाता है लेकि कभी के वह अच्छा निकल जाता है रेड है मीठा है कभी कभी क्या होता है वाइट सा निकल जाता है और पानी जैसा लगता है मीठा भी नहीं होता है तो मैं आपको कुछ टिप्स बताओंगी जिसको फॉलो करके आप मार्केट में ही पहचान सकते हैं कि वह तर्बूज अगर आपका तर्बूज मीठा नहीं है या वाइट है तो आप इस तरीके से ना उसका छोटा सा धकन निकाल के और उस पे आप एक चमच चीनी इस तरीके से डाल के फिर धकन को लगा के कुछ दे के लिए छोड़ देंगे ना तो चीनी क्या है ना वह घूल के और पूरे कुछ तरीके अपना का कुछ जान के आप इसको पहचान सकते हैं खरिजने से पहले ही कि यह तर्बूज मीठा है या नहीं जब भी आप मार्केट में तर्बूज लेने जाए तो सबसे पहले यह देखिए कि वह हरा है या उस पर पीले-पीले चिति-चिति दाग पड़े उसके छिलके में और जो पूरी तरह से न हरा होता है जो इसमें थोड़ा सा शाइनिंग होता है वो तरबूज बहुत ही अच्छा होता है और आप एक और तरीके से पहचान सकते हैं कि जब भी तरबूज को उठाए न तो वह बहुत अगर भारी है तरबूज तो समझ जाईए कि वह तरबूज अच्छा है उसमें बहुत पानी है और वह लाल भी होगा बहुत वजन होगा उसमें कभी कभी क्या होता है कि अपने नोटीस के बहुत छोटा ही तरबूज होता है लेकिन बहुत वजन होता है उसमें और बड़ा तरबूज होता है उसमें वजन भी नहीं होत अर्व लोम के उलंग मेघ सबस्क्राइब第一個 सबतारी श्लगर सबस्किशन पर फंग बाइब 115 वीज जोड़ी अफ़ें इस दो सबस्कू काण बढ़ों जोड़त घ Lazare सरफिशन सबस्क्राइब कर बिज के तरह सबस्क्राइब वाइट पार्ट छोड़के और रेड वाला पार्ट आप निकाल सकते हैं जैसे मैं निकाल रही हूँ नेकिन फिर भी थोड़ा बहुत वाइट आ जाए तब उससे बाद में भी निकाल सकते हैं कुछ इस तरीके से ठीक है इसको निकालने के वाद आप देखी जहां से बीज है और छिफे सब्सक्राइब और चमद से निकाल लीजिए इस तरीक बहुत असानी से बीज निकल जाएगा और ऀसको भी अपलेट में देंगे बीज नहीं आएगा फोक लगा के देदीं बहुत अच्छे से छाले देग तरीके से आप इसको काटके और अच्छे से दे सकते है स्लाइसेज भी काटेंगे न तो बहूत अच्छे सेी कट जाता है और वी बीज भी असानी से एक तरफ आ जाते हैं इससे क्या हो रहा है कि अगर भारी पंड आवाज आ रहा तो तर्भूज आपका बहुत है और अगर आप आप से ठप ठपा रहे हैं और धभढ़ीया अारा सब्सक्राख़ा और इस तरीकी से नहीं जुत को भीक कर सकते हैं इस एक और तरीका में आपको बता देती हूं कि जब आप स्था द्था की सूब अधकники को वह रिप, पता हुआ है और जिसका अभी कच्छा है अच्छे से लाल नहीं है तो इस तरीके से भी आप पहचान कर सकतें मीठे तरबूच की फ्रेंड्स यहां में एक और बात आपको बताना चाहऊँगी कि तर्बूज आप उसी हुसाब से लेज़े इतनी आपकी फैमिली है आप ऐसा तर्बूज लीजिए बड़ा लेना है कि छोटा लेना है आपको decide करना है लेकिन आप उतना ही तर्बूज लीजिए कि जितना आप एक बार में उसको खा के खतम कर दिजिए कभी-कभी आप बढ़ा ले लेते हैं और एक बार में हम उसको खा नहीं पाते हैं और थोड़ा-थोड़ा काटके उसको फ्रीज में रखते हैं और फ्रीज में रखा हुआ तर्बूज नहीं खाना चाहिए क्योंकि वो फायदे के बजाएना नुकसान ही करने लगता है तो आप ज्यादा तर कोशिज करिए कि इतना साइच का तर्बूज लीजिए कि आप उसे एक बार कट करिए और उसके बाद खा के उसको खतम कर दीजिए फ्रीज में रखने की नौबत ना है उसकी जरूबत ना पड़े फ्रीज में रखने से तर्बूज ज़्यादा नुकसान करने रखता है फायदे के बजब नुकसान करेगा तो इस बात को आप जरूर ध्यान में रखके ही तर्बूज घर में ले आए friends जब भी हम तर्भूज गर में लाते हם तो सबसे पहला काम होता है लेकिन आप उससे पहले ना उसको नॉर्मल पानी में बालती में या टब में आप डालके तरभूज को रख दीजिए और वैसे खायेंगे तो ज़्यादा तर अच्छा रहेगा वरना फ्रीज में थोड़ी दिर के उसको ठंडा करने के लिए रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं ह के बाद न उस तरभूज को आप पानी में थोड़ी देख लिए छोड़ के जरूर रखें क्योंकि धूप में रहने गर्मी होती है और थोड़ा दिर पानी में रख देंगे तो उसकी गर्मी जो है वो खतम हो जाएगी और जो आपको फायदा मिलना चाहिए वो आपको काटा हूँ दिख जाता है कि चले ही आते हैं लेकिन आपको ऐसा कोषिज करना चाहिए इतना कोषिश करिये क्योंकि जिस तर्भूज को से आपको काटे हुँ कि नहीं धोते होंगे तो इसलिए न उसमें वैक्टिरिया भी हो जाता है वह अच्छे से हाइजिन नहीं है वह तो आप इस तरीके से क्या करें न कि जब भी तर्बूज होना आप घर पे ले आके काटिए उसको काटा हुआ मार्केट से कभी खरित के नौ लाएं क्योंकि वह अब बगएरा धोते हैं कि नहीं धोते हैं तो इस लिए गर में लाके ही उसको काटें कटा हुआ तरबूज को या कटा हुआ फॉल कोई सा भी आपको घर में लेकर नहीं आना चाहिए फ्रेंड्स एक और बात मैं यहां बता देती हूं कि रात में कभी भी तरबूज को नही कि रात में अच्छे से पच्चता नहीं आप खाना नंगा नहीं तो दोपैर में खाईये रात नो ga ष़यों पच्छे कर रहे तो आथों में जलन सकता है क्यों कि रात में जो हमारा डाइजेशन से इतन प्रोसेश होता है तो दिन दिन की दोवर बहुत ही DR. Yam hg यह लिए अच्छे से पच्चता नहीं है तो रात में बिल्कुलि करना है आपको रात में नहीं खाना इस बात का ज़रूर से आप ध्यान रखे एक बात का और ध्यान रखे हैं जब भी आप तरूज खाएं न तो इसमें तर्भूज में न बहुत सरे विटामीन और मिलनस आप क्योंकि आपको पेट के लिए बहुत ही नुक्सान दायक हो सकता है जैसे दूद दही दाल या कोई भी ड्राइफूड वेगरा हुआ यह तुरंत नाखा है थोड़ी देर बाद खा लीजिए क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में मीटा मिल्लस हैं तो इसको तुरंत खाने क बना दूद दाल दही यह सब चीजों को थोड़ा सा एवॉइड करें थोड़ी देर बाद खाईए क्योंकि इस तरीके से मिक्स करके खाएंगे तो आपको पेट के लिए वह सही नहीं होगा तो इस बात का जरूर ध्यार रखेंगे फ्रेंस आई होब आप लोग को वीडियो को देख रहे हैं मेरे पहड़ी बार वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे मैं ऐसे इस फिल वीडियो लेके आती रहती हूं तो आई होब आप लोग को यह वीडियो पसंद रहे हो तो जल्दी से लाइक कर दीजे तो मिलते हैं एक नए वीडिय लुमी तब तब किली, बाइब बाइब